हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, तो भाई कैसे हो आप सभी। तो भाई मतलब जैसा कि आप सभी दोस्तों को पता ही है कि भाई इंडिया के अंदर फ्री फायर गेम को बैन कर दिया गया और बैन क्यों किया गया और बैन होने के बाद यह गेम आखिरकार हमारे फ़ोन में अभी तक चल क्यों रही है और गरेना फ्री फायर मैक्स अभी भी प्ले स्टोर पर विराजमान है। तो भाई आज के इस वीडियो में आप लोगों के सभी सवालों के जवाब हम लोग देंगे, तो भाई वीडियो को पूरा देखिएगा। आज के इस वीडियो में यह भी बताएंगे गरेना फ्री फायर को बैन क्यों किया गया है। तो भाई चलो यार, तो भाई सबसे पहले यार मतलब भाई गरेना फ्री फायर को इंडिया के अंदर बैन क्यों किया गया। भाई तीन चार साल से यह गेम चलती आ रही है लगातार और अब जाकर के इसको बैन किया गया। दो हज़ार सत्रह में यह गेम लॉन्च हुई थी और अब दो हज़ार बाईस के अंदर आकर के इस गेम को पूरी तरह से बैन कर दिया गया। और भाई लोगों बैन के क्या कारण बताएं, इंडियन गवर्नमेंट ने इन ऐप को हार्मफुल बताया और गरेना फ्री फायर को भी हार्मफुल बताया। मगर भाई साहब जब इतने दिनों से गरेना फ्री फायर चलती आ रही थी तो मगर अब जाकर के हमारे लिए हार्मफुल हो गई, मतलब बहुत ही खतरनाक ऐप बन चुकी थी। जो भी इसको डाउनलोड करता था उसको यह अपने पंजों में जकड़ लेती थी, इसलिए गरेना फ्री फायर को इंडिया के अंदर बैन कर दिया गया। मगर अभी तक भाई फ्री फायर का दूसरा वर्जन फ्री फायर मैक्स वह प्ले स्टोर पर विराजमान है। इस बात का यह बहुत ही सीक्रेट है यार। मतलब भाई जब फ्री फायर बैन कर दिया गया तो भाई Garena free fire max play store पर क्या कर रहा है भाई, उसको भी कुछ समय के बाद हटा दिया जाएगा, क्योंकि बैन हो गया तो भाई इन सभी चीज़ों को हटा दिया जाएगा, जो खतरनाक चीज़ें हैं उन चीज़ों को नहीं रखा जाएगा। और भाई बैन होने के बाद भी यह ऐप हमारे फ़ोन में चल क्यों रही है, यानी हम लोग अभी भी गेम क्यों खेल पा रहे हैं। तो भाई जब कोई सिस्टम यानी कोई ऐप बैन होती है ना तो उसका सर्वर अभी तक चालू है, इसलिए हम लोग इस गेम को खेल पा रहे हैं। और धीरे धीरे करके इसका सर्वर को बंद कर दिया जाएगा और सारी टेलीकॉम कंपनियाँ जियो, एयरटेल, वोडाफोन सभी को बता दिया जाएगा कि जो फ्री फायर नाम का ऐप है इसको कोई भी एक्सेस करता है तो उसको एक्सेस ना दिया जाए, यानी फ्री फायर अब आपके फ़ोन में कुछ समय तक वर्क करेगा और जब इसका सर्वर बंद कर दिया जाएगा ना तो तब भैया आप लोगों के फ़ोन में यह वर्क नहीं करेगा। तो भाई फ्री फायर बैन होने के बाद इंडिया के अंदर क्या होगा भाई, मतलब फ्री फायर बैन होने के बाद कुछ लोगों को तो बहुत ही तगड़ा धक्का लगा है और कुछ बेचारे खुश भी है यार। मतलब कुछ लोग खुश हैं और कुछ को भैया बहुत तगड़ा धक्का लगा है। जो बेचारे यूट्यूबर थे, जो फ्री फायर गेम की वीडियो बनाते थे, उनको बहुत ही तगड़ा धक्का लगा है और बेचारे यार पता नहीं उनकी वीडियो देखकर तो यार मेरा दिमाग ही ख़राब हो गया यार। भाई इस फ्री फायर नाम के प्राणी की लोकप्रियता आप इसी बात से लगा सकते हैं, यानी इसका अंदाज़ा आप इसी बात से लगा सकते हैं। भाई इसका आंकड़ा 100 करोड़ के पार चला गया था, यानी इसको डाउनलोड करने वालों की संख्या 100 करोड़ से पार चली गई थी। देखो भाई मतलब यार कमाल ही हो गया। और 2017 में ये ऐप आया और मतलब इसने तो सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। और बैटल ग्राउंड मोबाइल वाले जो क्राफ्टन वाले हैं ना, भाई उनको यह बात बिल्कुल भी पसंद नहीं है। उन्होंने भैया दे डाली प्ले स्टोर को भी स्ट्राइक और यूट्यूब को भी स्ट्राइक, यूट्यूब के ऊपर भी केस कर दिया और प्ले स्टोर के ऊपर भी, और फ्री फायर वालों के ऊपर तो पहले से ही केस कर रखा था, मगर भाई फ्री फायर वाले फिर भी नहीं बच पाए और फिर भी फ्री फायर को बैन कर दिया गया। उन्होंने कहा कि फ्री फायर हमारी कॉपी है। भाई क्राफ्टन वालों ने कहा कि फ्री फायर गेम हमारी कॉपी है। तो भाई मतलब यार चार पाँच साल के बाद अब जाकर के उनको पता लगा कि ये गेम तो भाई हमारी कॉपी है, इसको बैन कर देना चाहिए, बैन करवा देना चाहिए। और मतलब भाई वही हुआ, यानी जिसका आप लोगों को डर था वही हुआ। फ्री फायर गेम को इंडिया के अंदर बिल्कुल फिनिश यानी बैन कर दिया गया। तो भाई फ्री फायर गेम के बैन होने के बाद इसका एडिक्शन कम होगा, क्योंकि भाई इंडिया के अंदर इसका एडिक्शन बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुका था। सात सात आठ आठ साल के बच्चे फ्री फायर गेम को डाउनलोड करके खेलते थे और कई कई घंटे खेलते थे, मगर अब इसका एडिक्शन धीरे धीरे उन लोगों के ऊपर से कम होगा और सभी चीज़ें धीरे धीरे नॉर्मल हो जाएंगी। अगर भैया फ्री फायर गेम बंद हुआ है यानी बैन हुआ है ना इंडिया के अंदर, तो भाई ये वापसी नहीं आएगा, मतलब इसकी आस छोड़ दो। और जो भैया यूट्यूबर है ना, तो यार किसी अदर टॉपिक पर वीडियो बनाओ, फ्री फायर गेम को छोड़ दो। तो भाई मतलब फ्री फायर अब वापसी नहीं आने वाला, जब तक चल रहा है चलाते रहो, उसके बाद आप लोग इस गेम को एक्सेस नहीं कर पाओगे, यानी इस गेम को बिल्कुल नहीं खेल पाओगे। और रही बात हमारी आईडी वगैरह की, भाई इनका क्या होगा, तो यह सभी डाटा डिलीट कर दिया जाएगा, यानी सर्वर से यह सभी डाटा हटा दिया जाएगा, इसको आप लोग बिल्कुल भी एक्सेस नहीं कर पाओगे। और रही बात भाई यह चीनी ऐप बिल्कुल नहीं था, यह सिंगापुर की कंपनी थी, फिर भी इसको बैन कर दिया गया, क्योंकि भाई यह यूथ के अंदर यानी जो नौजवान बालक बच्चे हैं ना भाई, उनके अंदर इस गेम को लेकर के बहुत ही तगड़ा एडिक्शन मच चुका था, इसीलिए इस गेम को शायद बैन कर दिया गया। अभी तक गरेना वालों की तरफ से कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं, मगर इंडियन गवर्नमेंट ने इसको हार्मफुल बताया, तो अब यह वापसी नहीं आएगा। तो भाई वीडियो के कमेंट बॉक्स में जल्दी से बताओ, क्या आप फ्री फायर गेम के बैन होने से दुखी हैं या खुश हैं, तो जल्दी जल्दी से कमेंट करो। तो भाई आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, ज़्यादा अच्छी लगी तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना। चैनल पर पहली बार आए हो तो यार वीडियो के नीचे सब्सक्राइब वाला बटन दिख रहा होगा भाई, इस पर क्लिक कर देना और साथ में घंटी वाला बटन भी दबा देना। तो भाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।